कभी-कभी क्या होता है कि बहुत बड़ी-बड़ी कंपनीज भी कॉर्पोरेट हैसल्स के चक्कर में फंस जाती हैं और वो इतनी बुरी फंसती हैं कि उसके बाद वो कभी निकल नहीं पाती हैं। कैसा रहेगा अगर मैं आपको बताऊं कि 2019 में, जी हाँ 2019 में एक ऐसी कंपनी थी जिसका टोटल रेवेन्यू करीब करीब उस टाइम के पीक पे 30,000 करोड़ के आसपास आ रहा था, 1700 स्टोर्स थे उसके पास और मात्र आज 3 साल बाद bankruptcy के कगार पे है। आज की ये कहानी हम एनालाइज करेंगे About the fierce battle जो हुआ Amazon, जो हुआ, अ, kishore biyani ग्रुप या फिर future group कह लीजिए, और जो हुआ Reliance के बीच में। वेल, मैं वॉर के बारे में आज उतनी चर्चा नहीं करूंगा, हम सीधे बात करेंगे कि एक शेयर होल्डर को किस चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और एग्जैक्टली इस पूरे केस में क्या हुआ था। बाय the way, अगर आप चाहते हो आगे भी अपन ऐसा एनालिटिकल वीडियोस लाएं तो मेक श्योर आप लाइक और शेयर करना ना भूलें, इससे प्रोत्साहन मिलता है। तो सबसे पहले थोड़ा सा ऑनगोइंग फाइनेंशियल स्टेट, मतलब एग्जैक्टली हुआ क्या है जिसके कारण, अ, वापस थोड़ा सा मार्केट सहमा हुआ है, वो मैं बताता हूँ। तो जो Reliance की एक कंपनी है, Reliance रिटेल वेंचर्स, जी हाँ, ये एक फ्लैगशिप कंपनी है Reliance की। इसने एक बिड लगाई थी करीब करीब 24,730 करोड़ की future group को देने के लिए, वो इसने विथड्रॉ कर लिए, मतलब वापस ले लिए। वेल, ये एक आस देखी जा रही थी कि यार इतना बड़ा अगर पैसा आता तो future group जो बहुत सारे डेट अर्थात कर्जों से जूझ रही है, जो बहुत सारे इश्यूज से जूझ रही है, और इनफैक्ट आजकल सिचुएशन ऐसा हो गया कि no one actually talks about Big Bazaar and Future Group, तो ऐसा माना जा रहा था कि ये चीज उसको बचा सकती है, बट अनफॉर्चुनेटली ये वाली चीज नहीं हुई है। एक और एंगल अगर आप देखते हो तो Reliance ऑलरेडी future group के करीब करीब मैक्सिमम, अ, 500 या 550 के आसपास आउटलुक, आउटलेट्स को ले चुकी है। जी हाँ, प्लस अभी हाल फिलहाल में इसने इसमें करीब करीब और 300 के आसपास ऐड किए हैं, तो आप मान के चलिए करीब करीब 830 से 850 आउटलेट्स Reliance के पास जा चुकी है। Reliance ओन करती है, मतलब बिग बाजार या फिर future group के पास ये नहीं है। Future Group can not claim any revenue which is coming out of these things. अब आप बोलोगे तो क्या हुआ, future group के पास कुछ तो बचा होगा। तो जी हाँ, future group के आसपास वही 500 550 के आसपास future group के पास भी अपने स्टोर्स बचे हैं। तो कुछ लोग ऑप्टिमिस्टिक जो हैं, जो बहुत पॉजिटिव सोचते हैं, वो कहेंगे कि ठीक है ना यार, किसी के पास अगर 500 स्टोर्स भी हुआ तो वहां से वो निकाल लेगा। लेकिन आपको कैसा लगेगा अगर मैं कहूं कि इनमें से करीब करीब 380 डिफंक्ट है। इसका मतलब क्या है मैं आपको समझा देता हूं। बेसिकली जो सप्लायर्स होते हैं, देखिए जब भी कोई आप रिटेल हाउस चलाते हो तो आपको सप्लायर्स की जरूरत पड़ती है। सिंपल सी बात है, आपको अगर बर्तन बेचने हैं, अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स बेचने हैं, तो आपके पास कोई सप्लायर तो होना चाहिए ना।
इनको सप्लायर्स ने ये 380 जो यूनिट्स हैं उनको सप्लायर्स ने मना कर दिया, बोले हम पैसे नहीं देंगे। और इसी चक्कर में जो फाइनेंशियल ईयर में जो इनका ऑपरेशनल लॉस है दोस्तों वो आ रहा है 9500 करोड़। तो यू कैन जस्ट इमेजिन कि क्या फाइनेंशियल स्टेट चल रही है बिग बाजार की। मतलब एक टाइम पे 1700 स्टोर्स ओन करने वाली और 2019 के पीक में 30,000 करोड़ का जो इनकम था, अब वो कुछ नहीं लग रहा है। पर आप कहोगे कि यार इसमें फिर Reliance क्या इंटरेस्टेड होगी, Reliance का क्या प्लान होगा, तो हम उसके मास्टर प्लान को समझने की कोशिश करते हैं based on whatever evidence is available outside. तो सबसे पहली चीज तो आपको समझना है कि Reliance का प्लान जो भी हो, एक हकीकत ये है फ्यूचर होल्डर्स, फ्यूचर के जिनने शेयर्स होल्ड किए हैं, बाय द वे कमेंट्स में जरूर बताना आपने आज से पहले कभी होल्ड किए हैं या अभी भी होल्ड करते हो तो, कि इसका ना जो मार्केट वैल्यू है, मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत बुरी तरीके से गिरा है। एक समय पे जो 34,000 करोड़ का था, आज के समय पे करीब 3.4 से 3.8 थाउजेंड करोड़ तक का बचा है। Can you just imagine the amount of money which people have lost in this thing. पर अब आपको समझना है कि Reliance यहां से बैकआउट क्यों कर रहा है। ये जो डील है Reliance इसलिए बैकआउट कर रहा है बिकॉज वो कोई लीगल बैटल के साथ इस व्यक्ति के साथ नहीं लगना चाहता। और ये जो हंसता हुआ व्यक्ति है ये सुपरमैन वाला विलन नहीं है, ये है जेफ बेजोस। जी हाँ दोस्तों, जेफ बेजोस। और आप लोगों को बता दूं कि जेफ बेजोस भाई साहब की जो कंपनी है ना Amazon, जिसके मैं कभी कभार शेयर्स बांटता हूं आईएनडी के प्रमोशन के टाइम, हाँ वही, तो ये ऑलमोस्ट 3.5% स्टेक होल्ड करते हैं future group में। और मोटा भाई को भी ये चीज पता है, मुकेश भाई को पता है कि अगर ये लीगल बैटल चलता रहेगा ना यार भाई, तो पैसे के पैसे अलग जाएंगे। And plus Amazon is the biggest e commerce player, इनके पास पैसे की कमी नहीं है, ग्लोबल जायंट्स खड़े हो जाएंगे इनको बैक करने के लिए। सो मोटा भाई is taking a wise decision कि भाई मैं पीछे हो जाता हूँ। ऊपर से मोटा भाई ने एक चीज नोटिस कर ली जो शायद आपने नहीं करी होगी। उन्होंने ये नोटिस कर लिया कि ये कोविड के बाद जो सुप्रीम कोर्ट है ना हमारे इधर की, उनने रिज्यूम करने बोल दिया जो आर्बिट्रेशन चल रहा था सिंगापुर में, सिंगापुर में एक इनका केस चल रहा था सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर पे, तो उस चीज को जो डील रुकी हुई थी उसको वापस चालू करने बोल दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। तो कहीं ना कहीं मोटा भाई नोस कि अगर मैं इन चक्करों में पड़ा तो मेरे पैसा का आउटफ्लो तो बहुत होगा, बट सर्टेनिटी नहीं है कब तक बैटल चलेंगे। जेफ बेजोस का क्या है भैया, वो तो चलता रहेगा चलता रहेगा। अरे भैया एलिमनी में देके अपनी बीवी को उनने रिचेस्ट इतना बना दिया, तो उनके लिए क्या ही है पैसा। पैसा वैसे हाथ का मैल है और लाइक्स कर दो उससे प्रोत्साहन मिलता है। तो अब future group किस प्रकार से डेंजर में आ गया, तो पहली बात तो आप समझ लो भैया पैसे तो इनके पास बचे नहीं, तो इस चक्कर में आ गया। दूसरी चीज आपको पता है 28,000 करोड़, जी हाँ 28,000 करोड़ ये लोग ओन करते हैं वेंडर्स को, क्रेडिटर्स को।
कमेंट्स में जरूर बताना अगर आप किसी ने इतने सारे पैसे ले लिए होते तो आप क्या करते। वैसे <laughs> आपके पास इतने होंगे नहीं वरना आप मेरा वीडियो नहीं देखते, बट आज नहीं तो कल हो जाएंगे, डोंट वरी। तो 28,000 करोड़ वेंडर्स को है, प्लस इनके पास पैसे नहीं है, तो इसी चक्कर में ना future group bankruptcy file कर सकती है। तो पहला एक red signal for all the stake holders या फिर शेयर होल्डर्स, फ्रेश एंट्री इस खुशी में मत करो कि यहाँ से रिकवरी आ जाएगी। I am not saying कि कोई मिरेकल नहीं हो सकता, देखो मिरेकल तो कभी भी हो सकता है। अक्षय कुमार ने भी वेलकम मूवी में कहा था मिरेकल मिरेकल, तो कभी भी हो सकता है, लेकिन ये बहुत अनरियलिस्टिक एक होप होगा अगर आप सोचते हो कि किशोर जी यहाँ से बच जाएंगे। एक टाइम पे यार यूथ इंस्पिरेशन, बट इनके कुछ गलत डिसीजंस और इनके ईगो का भी खेल है जो मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, जिसके कारण इन्होंने ही खुद एक इस तरह के हालात में पहुंचे, पहुंच चुके हैं। और मैंने आपको अभी कुछ देर पहले बताया था साढ़े तीन परसेंट Amazon होल्ड करता है, वो भी कैसे, क्योंकि उनने एक स्टाइल से 1400 करोड़ रुपीस निवेश किए थे फ्यूचर वाउचर्स या फ्यूचर के जो जैसे कूपन्स होते हैं ना वैसे किसी में किए थे, जिसके तहत उन्होंने थोड़ा सा स्टेक लिया था। इस पे ये करीब करीब 49% ओन करते हैं। अब एक सवाल ये उठता है लोगों के दिमाग में कि भाई साहब अगर इनने bankruptcy फाइल कर दी तो ये future group से 1400 करोड़ Amazon कैसे नि-, निकालेगा? तो वो एक चीज हो गई है। दूसरी चीज क्या हो गई है, Reliance मैंने आपको बताया ना धीरे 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 करके उन्होंने ऑलमोस्ट फाइव हन-, अ, 500 से 800 के बीच में, सॉरी 800 उन्होंने आउटलुक, आउटलेट्स इनके ओन कर लिए हैं future group के। तो ये Reliance तो अपना सेव कर लिया कि वो क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है अपने फिजिकल वेयर हाउसेस, because Reliance को पता है कि अगर रिटेल में इनको लड़ना है तो अभी इंडिया में ऑलरेडी एक है डीमार्ट, और अगर इनने छोटे छोटों को कंबाइन किया तब जाके वो फ्यूचर में जब Amazon आएगा तो उससे लड़ पाएंगे, अदरवाइज रिटेल में मोटा भाई कदम नहीं जमा पाएंगे, और इसलिए वो इनके पीछे पड़े हुए थे। लेकिन, लेकिन अब मार्च में जब कोर्ट ने बोला, अ, कि भाई आप लोग सलो, अ, सलाह कर लो, एक दूसरे से बात कर लो, कुछ एक निपटा लो, तो इन लोगों ने कुछ किया नहीं। तो अब सवाल उठता है भाई साहब गेम क्या है? एक्चुअली में गेम है, kishore biyani जी ने एक गलती कर दी। अब मैं बताता हूँ, देखो मेरा मानना है कि एक आप लोग भी अपनी प्रक्रिया कमेंट्स में जरूर बताएगा कि एक बिजनेसमैन जब एक पैशनेट होकर एक बिजनेस चलाता है ना, तो एक तरफ होते हैं एक बिजनेसमैन लाइक एलॉन मस्क। मतलब भाई 2007-8 के बाद जब वो रिसेशन आया तो इनके पास ऑप्शन था कि तीन में से एक कंपनी बचाओ, अकाउंट में थे 200 मिलियन डॉलर्स और उन्होंने बोला कि मैं तो सब बचाऊंगा। तब कोई फंडिंग को तैयार नहीं था, लेकिन इनका कॉन्फिडेंस देख के कि भाई ये तो अपना पूरा पैसा लगा रहा है, बाहर से इन्वेस्टर आ गए। अनफॉर्चुनेटली वो कॉन्फिडेंस किशोर जी की इधर मिसिंग है। कैसे? अब आप ध्यान से सुनना, मैं कुछ वैलिड पॉइंट्स बताऊंगा, आपको समझ में आएगा। पहली बात, किशोर जी के पास Amazon आई। Amazon ने क्या बोला, Amazon को एक बैकअप करती थी एक, अ, अ, कंपनी जिसका नाम है समारा कैपिटल।
समारा कैपिटल एक प्राइवेट इक्विटी फर्म है जिसके पास बहुत सारा पैसा, बहुत बहुत पैसा, जो आप जैसे अपने वीडियोस लाइक करोगे आपके पास भी हो जाएगा, तो बहुत सारा पैसा था। तो समारा कैपिटल ने एक सीधी सीधी बात बोली थी, हम तो 7000 करोड़ एफआरएल पे लगाने के लिए तैयार हैं। ये 7000 करोड़ से क्या होगा, जो डेट है, जो कर्जा है, वो दे दिया जाएगा और उसके बाद you know हम लोग प्लान आउट करेंगे किस प्रकार से क्या करना है, स्ट्रैटेजाइज करेंगे कि वापस future retail को कैसे रिवाइव करना है। तो बेसिकली Amazon का एंगल ये था, Amazon और उनके जो इन्वेस्टर था उनका एंगल ये था कि भाई किशोर भाई तुम ही चलाओ, तुम चलाते जाओ अपना ये, हम तुमको पीछे से बैकिंग करते हैं, I know problem हो गया है, हम इस चीज को हेल्प करेंगे। इसमें Amazon का क्या गेम था, Amazon का ये गेम था कि कल को जब इंडियन गवर्नमेंट, अभी देखिए रिटेल में विदेशियों के लिए कैप है, एफपीआई लिमिट के कैप है, जब कल को ये चीज रिलैक्स की जाएगी तो ये future group के थ्रू ही अपना दबाव इंडियन रिटेल में लेके आएंगे। सो बेसिकली जेफ बेजोस भाई साहब का आइडिया था कि रिटेल ग्रुप को डोमिनेट करने के लिए हम future group पे अपना राज जमाएंगे। पर kishore biyani भाई साहब ने एक माइंडसेट बना लिया कि मेरे को अपनी कंपनी कंटिन्यू नहीं करनी है, और इसलिए इन्होंने मोटा भाई को बोला, मोटा भाई ले लो यार, मैं अपना स्टेक सेल करने को तैयार हूं, कंपनी सेल करने को तैयार हूं, ले लो यार इस चीज पे। मोटा भाई अपना एक प्लान बना के चल रहे थे। मोटा भाई का प्लान ये चल रहा था कि अगर सारे रिटेल को मैंने कंसोलिडेट कर लिया तो मैं टक्कर दे पाऊंगा डी मार्ट, वॉलमार्ट जितने भी हैं, और Amazon कल को आ जाएगा, ये चीज। लेकिन जब मोटा भाई के पास ये लोग गए तो Amazon भड़क गई, बोला अरे हमारी ऐसी की तैसी, तुम लोगों ने हमारा दिमाग का दही कर दिया, अब देखो हम तुमको दिखाते हैं। और फिर वो कोर्ट के सिलसिले चालू होने लग गए। इसके बाद क्या हो गया कि मिड 2020 आ गया, ठीक है। अब मिड 2020 तक future group की ऑलरेडी हालत खराब थी, कोरोना आने लग गया था उसके ऊपर से, तो क्या हो गया कि इनको ना रेंट देने तक के पैसे नहीं बचे थे इनके पास, हालत खराब हो रही थी, रेंट देने के पैसे नहीं, कोविड में हालत खराब, ये वाली चीज़ें। तो इनके ना दो-दो साल के लीज पे इनके जो यूनिट्स चल रहे थे वो Reliance लेने लग गया, because Reliance के पास तो पैसा था, तो Reliance ये सब उठाने लग गया। तो Amazon को क्या लगा कि भाई साहब तुम तो हमारे साथ धोखा कर रहे हो यार, ऐसे कैसे कर सकते हो यार, दिल से बुरा लगता है। तो Amazon वालों ने इंटरनेशनल कोर्ट्स में ये उठा दिया कि भाई ये देखो future group वाले इतने शाणे हैं कि ये लोग बेचे जा रहे हैं अपने एसेट्स टू Reliance, तो हमारे पास बचेगा ही क्या भाई जब हम वापस आएंगे। पर ये अब क्या हो गया था कि किशोर भाई भी ऐसी जगह पे पहुंच गए कि डिफॉल्ट पे डिफॉल्ट हो रहे हैं, इंटरेस्ट भर नहीं पा रहे हैं, मार्केट में सेलिंग हो रही है, खबर पहुंच गई है, तो कोई बचाने के लिए भाई मोटा भाई बचा लो, मोटा भाई ने भी इनको अटका के रख दिया। और फिर एक ईगो बैटल छिड़ गया किनके बीच में, इन दोनों भाई साहब के बीच में, और इसके बीच में फंस गए किशोर जी।
तो मेरे हिसाब से एक गलती किशोर जी की ये थी कि यार सर आपने इतने साल से चलाया था, this is just my view, आपको बेचना नहीं चाहिए था। ठीक है अड़ते, ठीक है, एक था विदेशी अगर आके कंट्रोलिंग राइट लेते वो थोड़ा सही भी नहीं रहता, बट गिव अप नहीं करना चाहिए था, that is number one. Second चीज़ जो मुझे लगती है कि ये दो जनाब के ईगो बैटल में बेचारे किशोर जी भी पिस गए। मतलब अगर ये ईगो बैटल्स नहीं चलते, प्लस कोविड, कोविड ने उस समय तो bankruptcy से बचा लिया बिकॉज कोर्ट वोट की हेयरिंग और ये सारी चीज़ों पे एक थोड़ा सा वो लगा, एक टाइम मिल गया, बट एट द एंड वापस bankruptcy पे आ रहा है। तो दोस्तों आप लोगों से एक सवाल है, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, क्या ऐसे हालात में भी future retail के शेयर्स होल्ड करना या इससे एसोसिएटेड किसी भी चीज़ का शेयर होल्ड करना सेंस बनता है क्या? दूसरी चीज़ ये है कि क्या आपको लगता है ये bankruptcy से बच सकते हैं और बच सकते हैं तो कैसे बच सकते हैं? बिकॉज मोटा भाई ने भी अपना हाथ हटा दिया है और Amazon भी इट्स लाइक अब तो वो 1400 करोड़ मेरे को लग रहा है उनको जाने देना पड़ेगा। तीसरी चीज़ ये है कि आप लोग बताइए कमेंट्स में कि अगर इस प्रकार की चीज़ें हो रही हैं तो इसमें एक्चुअल गलती किसकी थी आपके हिसाब से? क्या मोटा भाई की थी, Reliance मुकेश अंबानी जी की थी, क्या जेफ बेजोस की थी, या फिर kishore biyani जी की थी? कमेंट्स में ज़रूर बताएगा और आशा करता हूँ आज के एनालिसिस आपको कुछ सीखने मिला है इससे। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading, और लाइक ज़रूर कीजिएगा।